हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? Magnet brains Hindi medium में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। साथ ही साथ ही आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नचित होंगे। हाँ भाई, होली का त्यौहार निकल गया है। हाँ बिल्कुल मज़ेदार आपने होली खेली होगी, साथ ही साथ पढ़ाई भी कर रहे होंगे। और अब देना है आपको अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान, अध्ययन पर विशेष ध्यान, ताकि आगे जो भी आपने लक्ष्य तय करके रखा है उसको बहुत अच्छे से प्राप्त कर सकें। तो प्रिय विद्यार्थियों, मैं लेकर आई हूं आज आपके लिए कक्षा बारहवीं हिंदी दिगंत भाग दो का पार्ट छह, एक लेख और एक पत्र, जो कि लिखा है bhagat singh जी ने। इसके करने वाले हैं हम बहुविकल्पी प्रश्न, वस्तुनिष्ठ प्रश्न या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, जो कि हर एक प्रतियोगी परीक्षा में और बोर्ड परीक्षा में बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। ये वे प्रश्न हैं जो हमें पूरा एक नंबर दिलवाते हैं। बिल्कुल सही सुन रहे हैं बेटा आप। तो यहाँ पर भूमिका आपकी बहुत ज्यादा हो जाती है। प्रश्न पढ़ूंगी मैं, प्रश्न रहेगा, चार विकल्प रहेंगे, चार विकल्पों में से आपको एक सही विकल्प चुनना होगा। और सही विकल्प चुनने के लिए आपको सिर्फ सही के पीछे नहीं भागना है, आपको हर एक विकल्प को देखना है, नहीं नहीं नहीं, तो जो बचा वो सही। चलिए तो चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। और ये रहा पहला प्रश्न आपके सामने। bhagat singh का जन्म कब हुआ था? पहला है का 28 सितंबर सन 1907, दूसरा है खा 10 सितंबर 1910, गा 15 जून 1901 या फिर 17 फरवरी 1908। तो बताइए सही विकल्प कौन सा है? bhagat singh जी का जन्म कब हुआ था? क्या लगता है आपको? 28 सितंबर सन 1907 को bhagat singh का जन्म हुआ था। यदि आपने ये विकल्प चुना है तो बिल्कुल सही। चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। प्रश्न है, 1941 में bhagat singh किस पार्टी की ओर आकर्षित हुए? सन 1941 की ये बात है। 1941 समझते हो, गिनती आती ना हिंदी की। तो 1941 में कौन सी पार्टी की तरफ आकर्षित हुए? पहली है का गदर पार्टी, खा नेशनल पार्टी, गा स्वतंत्र पार्टी या घा राष्ट्रवादी पार्टी। गदर पार्टी, गरम दल के नेता, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। bhagat singh सदैव किसका चित्र पॉकेट में रखते थे? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान नहीं देते हैं और इसी तरह के प्रश्न फिर पूछ लिए जाते हैं परीक्षाओं में। bhagat singh सदैव किसका चित्र अपनी पॉकेट में या अपनी जेब में रखते थे? का है गुरु गोविंद सिंह, ख गुरु नानक, ग महात्मा गांधी, घ करतार सिंह सराया।
तो वे रखते थे करतार सिंह सराया जी का फोटो अपनी पॉकेट में और इन्हीं के पद चिन्हों पर वे हमेशा चले। bhagat singh किस उम्र से क्रांतिकारी गतिविधियों में सक्रिय हुए? कौन सी वो उम्र थी, याद है किसी को? हमने बड़े अच्छे से दो तीन बार Previous Video में इस बात का जिक्र किया था कि सोचिए इतनी कम उम्र में भी उनके अंदर देशभक्ति की भावना पैदा हो चुकी थी और उन्होंने देश को आज़ाद कराने के लिए मन में ठान चुक लिया था। तो कौन कौन कितने वर्ष की उम्र थी उनकी? का बारह वर्ष, खा अठारह वर्ष, ग दस वर्ष या फिर घ पंद्रह वर्ष। तो अब आप ये मत सोचना कि मैडम ने कहा है इतनी सी कम उम्र, मतलब इसमें जो सबसे छोटी उम्र होगी उसी को हम टिक कर देंगे। नहीं, सही जवाब ही आपको एक नंबर दिलाएगा। तो बारह वर्ष की उम्र से ही उन्होंने क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग लेना शुरू कर दिया था। हम्म, ठीक है। अगला, bhagat singh कब चोरी चौरा चौरी चौरा चोरी चौरा नहीं चौरी चौरा कांड में शरीक हुए? शरीक हुए मतलब शामिल हुए। चौरा चौरी, ठीक है। चा में यदि ओ की मात्रा होती है तो चो, यदि चा में औ की मात्रा है तो चौ, ठीक है। तो यह है चौरी चौरा। कौन सा सन था जब इसमें आ, शामिल हुए थे? का सन 1922, खा 1925, गा 1928, घा 1930। क्या लगता है आपको सन 1922 में हुए थे शामिल? बिल्कुल सही लगता है आपको। 1922 में चौरा चौरी कांड में वे शामिल हुए। 1922 22 याद रखना। bhagat singh ने नौजवान सभा की शाखाएं कहां-कहां स्थापित की थी? नौजवान, देश के युवक आपकी तरह एकदम ऊर्जा से भरपूर। तो उन्होंने इस नौजवानों की जो सभाएं थी उनकी शाखाएं कहां-कहां स्थापित की थी? का पटना दिल्ली, खा कानपुर कलकत्ता, गा अजमेर गाजीपुर या घा विभिन्न शहरों में। ना केवल पटना दिल्ली, ना केवल कानपुर या कलकत्ता, ना केवल अजमेर या गाजीपुर, बल्कि कई शहरों में, अर्थात विभिन्न शहरों में उन्होंने नौजवान सभा की शाखाएं स्थापित की थी। यही सही होना चाहिए और यही सही है। बहुत बढ़िया। अगला, एक लेख और एक पत्र के रचनाकार कौन है?
का है नामवर सिंह, खा है मोहन राकेश, गा है bhagat singh और घा है रामधारी सिंह दिनकर। तो एक लेख और एक पत्र के रचनाकार हैं bhagat singh, जिसके बारे में अभी हम पढ़ रहे हैं। bhagat singh के पिता सरदार किशन सिंह तथा चाचा अजीत सिंह किसके सहयोगी थे? पिता कौन थे? किशन सिंह जी। और चाचा कौन थे? अजीत सिंह जी। किसके सहयोगी थे ये? का बाल गंगाधर तिलक, खा लाला लाजपत राय, गा विपिन चंद्र पाल। क्या लाल बाल पाल यही है? हाँ बताइए। तो या इनमें से किसी के नहीं। तो bhagat singh के पिता और चाचा जी शामिल थे। किसके सहयोगी थे? लाला लाजपत राय के। ठीक, आगे चलते हैं। bhagat singh ने अपने नेतृत्व में पंजाब में नौजवान भारत सभा, नौजवान भारत सभा का गठन कब किया था? अपने नेतृत्व में स्वयं नेता थे, लीडर थे, और उन्होंने नौजवान भारत सभा का गठन किया था। तो कब किया था नौजवान भारत सभा का गठन? का है 1923 में, खा है 1924 में, गा है 1925 में या घा 1926 में। तो यहाँ bhagat singh जी ने नौजवान भारत सभा का गठन सन 1926 में किया था। चौरा चौरी में शामिल हुए थे सन 1922 में। ठीक है, 1926 में नौजवान भारत सभा का गठन किया। bhagat singh ने चंद्रशेखर आजाद के साथ मिलकर किस संघ का गठन किया? bhagat singh, चंद्रशेखर आजाद, सुभाष चंद्र बोस, ये तीन नाम बड़े गौरव या देश का मान बढ़ाते हैं, गौरव गान गाते हैं हम इनका। तो bhagat singh ने चंद्रशेखर आजाद का चित्र आपको बिल्कुल ऐसे अपनी मूछों को ताव देते हुए जहां कहीं दिखते हैं तो वो चंद्रशेखर आजाद ही रहते हैं, है ना। bhagat singh आपने देखा ही हैट लगाए हुए एकदम, और सुभाष चंद्र बोस जी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हमेशा हमेशा वर्दी में रहते हैं, टोपी लगाए रहते हैं। तो bhagat singh ने चंद्रशेखर आजाद के साथ मिलकर किस गठन संघ का गठन किया? का स्वराज पार्टी, खा स्वतंत्र पार्टी, गा हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक पार्टी या घा इनमें से कोई नहीं। तो bhagat singh जी ने चंद्रशेखर आजाद के साथ मिलकर हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक पार्टी का गठन किया था।
bhagat singh किस उम्र में क्रांतिकारी गतिविधियों में शामिल हुए? का 10 वर्ष, 12 वर्ष, 13 वर्ष, 15 वर्ष, 20 वर्ष, किस वर्ष? 12 वर्ष, याद रखना ये। bhagat singh को कांग्रेस तथा महात्मा गांधी से मोह भंग कब हुआ? अब उनका जो मोह भंग था, सबसे पहली पार्टी कांग्रेस पार्टी थी और इसकी कमान संभाली हुई थी महात्मा गांधी जी, है ना, और भी थे। और साथ ही साथ उनका मोह भंग कब हुआ? सन 1920 में, सन 1921 में, 1922 में या 1923 में? तो bhagat singh को कांग्रेस तथा महात्मा गांधी से मोह भंग हुआ था सन 1921 में। सन 1914 में bhagat singh किस पार्टी की ओर आकर्षित हुए? नेशनल पार्टी, राष्ट्रवादी, स्वतंत्र और गदर। तो हुए थे वे गदर पार्टी की थे। चौरा चौरी कांड कब हुआ था? सन 1922 में। तो भूलना नहीं है इसको, हमेशा याद रखना है। कौन सा निबंध bhagat singh का लिखा हुआ नहीं है? इस बात पर जरूर ध्यान दिया करो कि हमें लगता है कि पूछा है कि कौन सा निबंध bhagat singh का लिखा है और हम इस नहीं को नहीं देख पाते हैं, जिसके कारण हमें नंबर नहीं मिल पाते। ठीक है, तो अब यहाँ पर लिखा है कि कौन सा निबंध bhagat singh का लिखा हुआ नहीं है। का है बम का दर्शन, खा युवक, गा परिवेश, घ विद्यार्थी और राजनीति। कौन सा निबंध bhagat singh जी का नहीं है? ये है परिवेश। बम का दर्शन, युवक और विद्यार्थी और राजनीति, ये बिल्कुल उन्हीं से जुड़े हुए लग रहे हैं। ठीक है, जिस तरह के वे क्रांतिकारी नेता थे और ये जो उनके निबंध थे वो उनके बिल्कुल कहें कि उनके व्यक्तित्व को दर्शाते हैं, इसमें कोई अतिशयोक्ति भी नहीं है और कोई कठिनाई भी नहीं है। तो परिवेश एक साधारण सा है, साधारण उन्होंने कुछ किया नहीं था, उन्होंने हमेशा असाधारण किया, अनोखा कार्य किया। तो यहाँ पर जो है परिवेश ही उनके द्वारा लिखा हुआ नहीं है, तो यही सही है, क्योंकि पूछा गया है कि कौन सा निबंध नहीं है उनके द्वारा लिखा हुआ। बाकी ये सब हैं, बम का दर्शन, युवक और विद्यार्थी और जीवन, ये सब उन्हीं के हैं। bhagat singh गणेश शंकर विद्यार्थी द्वारा निकाली जाने वाली किस पत्रिका से जुड़े थे? गणेश शंकर विद्यार्थी ने पत्रिका निकाली थी, तो bhagat singh भी एक पत्रिका से जुड़े हुए थे। वो कौन सी पत्रिका थी? का प्रताप, खा दिनमान, गा संघर्ष या घ इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं तो हो नहीं सकती है। प्रताप पत्रिका थी जिससे वो जुड़े हुए थे। ठीक है, bhagat singh के हृदय में किस भावना का कोई स्थान नहीं था? फिर पूछा गया है नहीं था।
कौन सी भावना थी जिसका स्थान bhagat singh के हृदय में नहीं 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 था? का लोभ, खा प्रेम, गा क्रोध, अहंकार। तो यहाँ पर जो है उन्होंने मतलब उनके मन में क्रांति की भावना थी। क्रांति क्रोध से उत्पन्न होती है। यदि कहीं भी प्रेम जैसी, मतलब नहीं कि दया, प्रेम है तो दया की भावना जाती है, और उनके मन में चिंगारी धधक चुकी थी अंग्रेजों के प्रति, तो उनके मन में ये भावना नहीं थी। अगला है, bhagat singh किसे घृणित तथा कायरतापूर्ण मानते थे? कायरतापूर्ण शब्द आया है और इस शब्द को हमने प्रीवियस वीडियोस में कई बार इस शब्द का जिक्र किया है। जिसने सुना है, जिसने वीडियोस देखे हैं, वो तुरंत जवाब देंगे कि bhagat singh किसे घृणित और कायरतापूर्ण मानते थे। का है देश की सेवा को, खा है देश से भागने को, गा आत्महत्या को, या घा इनमें से कोई नहीं। तो bhagat singh आत्महत्या को सबसे घृणित और कायरतापूर्ण मानते थे। उनके अनुसार मृत्यु भी सुंदर होती है। जब देश सेवा में, दूसरों की भलाई में अपने प्राण यदि न्यौछावर किए जाएं तो उससे अच्छी मृत्यु कोई हो ही नहीं सकती, क्योंकि हमें ये तो पता है कि मृत्यु होनी तो तय है, जन्म हुआ है मृत्यु निश्चित है। जिस भी जीव का जन्म हुआ है उसकी मृत्यु अटल है। अब जब मृत्यु अटल ही है तो क्यों ना उस मृत्यु को सुंदर बनाया जाए। तो उन्होंने यही कहा है कि मृत्यु भी सुंदर होती है। और कैसी मृत्यु को उन्होंने सुंदर कहा है? जो देश की रक्षा के लिए, देश की सुरक्षा के लिए, परोपकार की भावना के लिए यदि हम अपने प्राण न्यौछावर कर देते हैं तो सबसे सुंदर मृत्यु कहलाती है। ठीक है, तो वे आत्महत्या को सबसे घृणित और कायरतापूर्ण मानते थे। सन 1926 में bhagat singh ने किस दल का गठन किया था? का है नवयुवक संघ, खा नौजवान भारत सभा, गा नवयुवक भारत सभा या घा नौजवान दल। तो बताइए, नौजवान भारत सभा ही वो दल था जिसका bhagat singh ने सन 1926 में गठन किया। bhagat singh ने अपने लिए सजा के संबंध में उसको क्या विश्वास दिला दिया? का क्षमा का, नम्र व्यवहार का, मृत्यु दंड का या आजीवन कारावास? मृत्युदंड अपने लिए सजा उन्होंने स्वयं चयन की, ठीक है मृत्युदंड, तो उन्हें फांसी दे दी गई थी। और उन्होंने एक शर्त भी रखी थी कि फांसी मुझे तब दी जाए हमें जब ये जो आंदोलन चल रहा है वो चरम उत्कर्ष पर हो, आंदोलन पूरे शीर्ष पर हो, तब जाकर हमारी मृत्यु और हम हमें कष्ट जो आप दे रहे हो या अंग्रेजों द्वारा जो कष्ट मिलेगा उसका लोगों पर या भारतीय जनता पर, भारतवासियों पर जो प्रभाव पड़ेगा उसके बाद तो अंग्रेजों को भारत छोड़कर जाना ही होगा और जो उन्होंने सोचा था हुआ भी वैसा ही। अर्थशास्त्र प्रिंस क्रोमेटिन कौन थे? अर्थशास्त्र के विद्वान थे। प्रताप के संस्थापक संपादक कौन थे? ख गणेश शंकर विद्यार्थी, खा माखनलाल चतुर्वेदी, गा बालकृष्ण भट्ट या घा भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो गणेश शंकर विद्यार्थी ही प्रताप जो संस्थापक थे, संपादक, ठीक है। विद्यार्थी और राजनीति शीर्षक निबंध किसका लिखा हुआ है? विद्यार्थी और राजनीति। का है रामचंद्र शुक्ल, खा है गुलाब राय, गा है bhagat singh या घा दिनकर। तो विद्यार्थी हैं और राजनीति है तो bhagat singh जी ही होंगे, बिल्कुल यही है जिनके द्वारा लिखा गया है। मतवाला पत्रिका कहाँ से निकलती थी? का कानपुर, खा पटना, गा वाराणसी या घा कलकत्ता या कोलकाता। तो मतवाला जो पत्रिका थी वो कलकत्ता या कोलकाता से ही प्रकाशित हुई। bhagat singh प्रभावित थे किससे? महात्मा गांधी से, कार्ल मार्क्स से, फ्रायड से या एडलर से? तो bhagat singh जी अत्यधिक प्रभावित थे कार्ल मार्क्स से। क्यों? मार्क्सवादी विचारधारा के बारे में आपने सुना है, इतिहास में पढ़ा है, सोशल साइंस में पढ़ा है ना। मार्क्स, कार्ल मार्क्स कौन थे? समाजवादी या समाज सुधारक, जिन्होंने समाज की स्थिति को सुधारने के लिए अपना संपूर्ण जीवन न्यौछावर कर दिया। तो bhagat singh इनसे काफी प्रभावित थे कार्ल मार्क्स से। मैं नास्तिक क्यों हूं, यह किसका लेख है? का bhagat singh, खा चंद्रशेखर आजाद, गा सुखदेव या घा खुदीराम बोस। मैं नास्तिक क्यों हूं, ये bhagat singh का ही लेख है। ठीक है, समझ में आया? बहुत बढ़िया। कुलबीर सिंह और करतार सिंह bhagat singh के कौन थे? कुलबीर सिंह और कुलतार सिंह। का चाचा, खा मामा, गा भाई या घा भतीजा। तो कुलबीर सिंह और कुलतार सिंह bhagat singh जी के भाई थे। bhagat singh को फांसी कब दी गई? वो तिथि हमें आज भी याद है और हमेशा इतिहास में ये तिथि बहुत मतलब दर्द के साथ, या यूँ कहें कि क्रांतिकारियों का जब जब नाम आता है, जब जब क्रांतिकारी की भावना हमारे मन में आती है, तब तब ये जो दिनांक और सन है वो हमारे दिल और दिमाग में बिल्कुल नया सा आ जाता है। तो वो कौन सा दिन था? का 23 मार्च सन 1931 को, खा 24 मार्च सन 1931 को, गा 25 मार्च 1932 को या फिर घा 22 मार्च 1931 को। तो वो था दिन 23 मार्च सन 1931, जिस दिन bhagat singh को फांसी पर फांसी दी गई। आशा करती हूँ आप सभी ने एक लेख और एक पत्र जो कि क्रांतिकारी वीर सपूत bhagat singh जी द्वारा रचित था उसको ध्यान से सुना और सभी प्रश्नों को बहुत ध्यानपूर्वक आपने सुना है, समझा है। अब मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस पाठ से कोई भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न यदि किसी भी परीक्षा में आएंगे तो आप उनका उत्तर सही सही लिख कर आओगे। बहुत बढ़िया, मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहना, खुश रहना। Bye bye, thank you so much.